नमस्ते स्टूडेंट्स, paathshala pundit में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ayush bhatacharya. आज हम देखेंगे कि लाइंस ऑन अ प्लेन कैसे बनाया जाता है। ऑलराइट, चलो देख लेते हैं लाइंस ऑन अ प्लेन। तो देखो, लाइंस ऑन अ प्लेन, पहली बात तो हमें एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाना पड़ेगा, 2D coordinate system. ये एक, ये एक, ओके। अब इसमें क्या था, ये y था, ये x था, ये माइनस x था, ये माइनस y था, करेक्ट। अब देखो इधर, इसमें अगर मैं कुछ पॉइंट्स ले लूँ, जैसे कि पहली बात तो ये बनाए तो 1 2 3 4, 1 2 3 4, 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, -1 -2 -3 -4, -1 -2 -3 -4, 1 2 3 4, ओके। तो देखो, और हाँ ये है ओरिजिन। इसमें अगर मैं कुछ पॉइंट्स बनाऊँ, कौन से पॉइंट्स मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, या चलो इधर लिख देता हूँ, 2, 3, ओके। Then x axis पे 2, फिर वाई एक्सेस पे 3, then 0, 3, -2, 3 and -3, 3, ठीक है। ये चार पॉइंट्स हमें इधर प्लॉट करना है। ऑल राइट, करते हैं प्लॉट। तो 2, 3 वो कुछ इधर आएगा, ठीक है। पहले एक्स एक्सेस फिर वाई एक्सेस, तो 2, 3, फिर 0, 3 वो इधर आएगा, फिर -2, 3 वो कुछ इधर ही आएगा, करेक्ट, हाँ इधर आएगा, एंड -3, 3, तो -3, 3 वो इधर आएगा। ऑल राइट, ये चार पॉइंट्स प्लॉट हो गए। अब देखो, अगर मैं इसे ज्वाइन कर दूं तो कैसे दिखेगा, ऐसे दिखेगा ये लाइन, करेक्ट। ये मैंने इसे ज्वाइन कर दिया। तो इसमें कोई भी, मतलब इस लाइन पर अभी मैं कोई भी पॉइंट ले लूँ, चाहे तो ये वाला एक पॉइंट ले लेता हूँ, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, इसका कोऑर्डिनेट होगा x4 y3, तो 4, 3 होगा इसका कोऑर्डिनेट। इधर भी अगर मैं पॉइंट ले लूँ तो ये होगा -4, 3। कोई भी पॉइंट ले लूँ, हम देख सकते हैं कि x तो चलो वेरी कर रहा है, मतलब x कुछ भी हो सकता है, 2 हो सकता है, 0 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन y हमेशा फिक्स्ड है, y है 3, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि इस लाइन लाइन का जो इक्वेशन है, इस लाइन का जो इक्वेशन है वो है y equals to 3, okay. या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं 0x plus 1y equals to 3। All right, समझ में आ गया। जनरली y equal to 3 लिख देते हैं सिर्फ, ये मैंने अलग से लिखा है, ठीक है, सिर्फ y equal to 3 लिखते हैं। क्यों क्लियर हो गया? क्योंकि y axis में मतलब y जो कोऑर्डिनेट है वो एकदम फिक्स्ड है, इसलिए y equal to 3 हमने लिख दिया। सिमिलरली अगर हम कुछ और पॉइंट्स देखें, जैसे कि अब क्या देखें, चलो देखते हैं 2, 2, 0, okay, then 2, -3, then 2, 2 and finally 2, 3, okay. ये पॉइंट्स अभी हम प्लॉट करते हैं। तो 2, 0 किधर आएगा, इधर ही आएगा। 2, y axis पे 0 तो इधर आएगा। 2, -3, 2 इधर आ गया और -3 किधर है, <clears throat> -3 इधर है, 2 -3, ओके, इधर पॉइंट कर दिया। 2, 2, 2 इधर है, 2 इधर है, तो दोनों जहाँ पे ज्वाइन हो रहे हैं इधर मैंने प्लॉट कर दिया। 2, 3, 2 है इधर और चलो इधर तो पहले से ही है, तो हम अभी इसे ज्वाइन करेंगे। ऑल राइट, तो ये भी एक लाइन बन चुका है। और याद रखना हर एक लाइन का एक अपना इक्वेशन रहता है, ओके, हर एक लाइन का अपना खुद का एक इक्वेशन रहता है। तो इसमें हम देख सकते हैं कि x जो कोऑर्डिनेट है वो फिक्स हो चुका है, ठीक है, इसमें x coordinate fix हो चुका है जो कि है 2, लेकिन y coordinate अलग अलग हो सकता है, तो इसलिए मैं सिर्फ y लिख रहा हूँ इधर। तो इसका इक्वेशन क्या होगा, इसका इक्वेशन होगा x is equals to 2 या फिर 1x plus 0y equals to 2। Alright, ये इसका इक्वेशन होगा। ऑलराइट, ओके। अब यहाँ पर अच्छे से देखो, ये दोनों इक्वेशन एक जगह पे मिल रहे हैं इस पॉइंट पर। इस अगर कोई एक पॉइंट है, याद रखना लाइन का इक्वेशन होता है, पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होते हैं, ओके। तो इस पॉइंट का मैं कहाँ पे लिखूँ, हाँ चलो इधर लिख देता हूँ। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है x। देखो मैंने x वाला लाइन ले लिया, तो पहली बात तो इससे मैं x के कोऑर्डिनेट ले लूँगा, क्योंकि x के कोऑर्डिनेट यहाँ पर कोई भी लाइन हो, यहाँ मतलब कोई भी पॉइंट हो इस लाइन पर, x equals to 2 के लाइन पर कोई भी पॉइंट हो, x axis तो मैं दावे से कह सकता हूँ, x coordinate मैं दावे से कह सकता हूँ कि 2 ही होगा, करेक्ट, 2 होगा।
लेकिन अब देखो ये पॉइंट इस लाइन पर भी बिलोंग करता है, इस लाइन पर भी वो गिरता है वो पॉइंट। तो मैंने क्या कहा था कि इस लाइन पर कोई भी पॉइंट हो, मैं दावे से कह सकता हूँ कि y 3 ही रहेगा, उसका जो y coordinate है वो 3 रहेगा, इसलिए मुझे अभी इधर 3 लिखना पड़ेगा। तो समझ में आ गया, ये 2, 3 पॉइंट है, और ये हमने इधर भी देखा है कि 2, 3 हम प्लॉट किए थे इधर आया था, और 2, 3 प्लॉट किए थे इधर ही आएगा। तो दो लाइन जब मिलते हैं उसका x coordinate और y coordinate हम ले लेते हैं ताकि पॉइंट बन जाए। क्लियर? क्लियर है ये बात? ओके, तो समझ में आ गया कि कैसे लाइंस बनते हैं। अब और भी कुछ चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि ये क्या है, ये है पैरेलल। पैरेलल किससे है? पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ठीक है, ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस है ना, याद रखना जो line parallel to x axis हो उसका y equal to कुछ तो निकलता है, ठीक है। जो x axis से पैरेलल हो जो लाइन, वो y equal to something रहता है, जैसे इधर y equal to 3 है। सिमिलरली ये क्या है, ये है parallel to x, parallel to y, parallel to y, तो उसका क्या होगा, उसका x is equal to something रहेगा, उसका जो इक्वेशन है x is equal to something रहेगा। तो समझ गए, पैरेलल टू x है, x से पैरेलल, पैरेलल टू y है, y से पैरेलल, और उसके कोऑर्डिनेट्स अकॉर्डिंगली हम लिख सकते हैं। क्लियर? क्लियर है ये बात? ऑल राइट, तो अब एक बार मैं देख लेता हूँ कि ओके, तो ये तो ठीक है, मैंने सिर्फ 0x plus 1y फिर 1x plus 0y ऐसे ले लिया हमने। अब एक बहुत मस्त लाइन देखते हैं। सोचो ये एक कोऑर्डिनेट है, I mean ये एक 2D plane है जहाँ पर ये y है, ये x है, ये ओरिजिन है, और 1 2 3 1 2 3 1 -1 -2 -3 -1 -2 -3, ठीक है। एक काम करता हूँ, इधर मैं ये 1 2 3 4 नहीं लिखता हूँ क्योंकि समझ में आ रहा है ना, यही 1 रहेगा, वही 2 रहेगा, तो थोड़ा साफ रखते हैं इसको और लिखते हैं। अब मुझे जैसे कि मैंने बताया कि अगर अभी सोचो मुझे बताया जाए कि y equal to 3 का एक लाइन बनाओ, इस प्लेन पर y equal to 3 का एक लाइन बनाओ, तो मैं क्या करूँगा, 3 लूँगा, x axis से पैरेलल रखूँगा और बना दूँगा। या फिर मैं क्या कर सकता हूँ, ऐसे अलग अलग पॉइंट ले सकता हूँ जहाँ पे 3 y coordinate में रहे, ठीक है, जहाँ पर 3 y coordinate में रहे, तो उस हिसाब से मैं वो पॉइंट्स प्लॉट करके एक लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ। सिमिलरली इधर भी अगर बोला कि x is equal to 2 बनाओ तो x coordinate में हमेशा 2 लूँगा, y coordinate में कुछ और 2-4 पॉइंट्स ले लूँगा, प्लॉट कर दूँगा और लाइन ड्रॉ कर दूँगा। सिमिलरली हमें इधर भी वैसे ही करना है। ओके, कैसे? जैसे कि हमारे पास एक लाइन का इक्वेशन है, लाइन का क्या इक्वेशन है हमारे पास, वो है 2x minus y plus 1, 2x minus y plus 1 equal to 0, ठीक है। ये है हमारे पास एक लाइन का इक्वेशन, मतलब ये जैसे x मतलब 1x plus 0y equal to 2 था, ठीक वैसे ही ये एक लाइन हमारे पास आ चुका है, इस तरह से एक लाइन हमारे पास आ चुका है। तो इसका अभी हमें x और y coordinates ढूंढने हैं। कैसे ढूंढना है मैं बताता हूँ। ये है x और ये है y। Okay, तो देखो अभी सबसे पहली बात हम क्या करेंगे, y को खींचकर बाहर कर देते हैं, ठीक है। y को एक तरफ कर देते हैं, बाकी सबको किसी और तरफ कर देते हैं। तो कैसे दिखेगा y, या चलो मैं दिखा देता हूँ इधर, 2x plus 1 equal to y हो जाएगा। Y को मैंने एक तरफ शिफ्ट कर दिया, ठीक है, एक तरफ मैंने शिफ्ट कर दिया। तो अब देखो, अगर मैं सोचो x में 0 लूँ, x को मैं 0 ले लूँ, बहुत छोटे छोटे नंबर्स लेने, ठीक है, बहुत बड़े नंबर्स नहीं लेने। x को मैंने 0 ले लिया तो क्या होगा, ये 0 प्लस 1 इक्वल टू y, तो y हो जाएगा 1, करेक्ट ना, क्योंकि ये 0 हो जाएगा, ये 1 है तो ये भी 1 रह जाएगा। सिमिलरली अभी मैं x को 1 ले लेता हूँ, चलो x को मैंने 1 ले लिया तो 2 इंटू 1 हो जाएगा 2, ये 1 तो ये हो जाएगा 3, तो y equal to 3 हो जाएगा। ऐसे हमें और भी दो पॉइंट्स लेने हैं, ठीक है, और भी दो पॉइंट्स लेने हैं। तो अभी क्या ले, अभी एक काम करते हैं, अभी इधर हम -1 ले लेते हैं, ठीक है, x is equal to -1, तो इधर क्या होगा, -2 प्लस 1 इक्वल्स टू -1, इधर 1 हो जाएगा, करेक्ट। और एक पॉइंट ले लेते हैं और ख़त्म कर देते हैं इस बात को। अब क्या ले, तो एक काम करते हैं, अभी -2 लेते हैं, ठीक है, x में हमने ले लिया -2। याद रखना कैसे करना है, ये y को एक तरफ कर देना है और x के साथ जो भी कुछ चिपका हुआ है वो एक तरफ कर देना है। या फिर ऐसे भी कर सकते हैं कि x को एक तरफ कर लिया और y के साथ जो भी चिपका हुआ है वो उस दूसरे तरफ कर लिया। फिर एक एक करके हमें वैल्यूज डालते जाना है। सोचो मैंने y, सिर्फ y, ठीक है, सिर्फ y को मैंने अकेला कर दिया, तो x में वैल्यूज डालते जाना है और y के जो भी वैल्यूज मिल रहे हैं वो लिखते जाना है। सोचो हमने x को एकदम अलग कर दिया, ठीक है, x को एकदम अलग कर दिया और बाकी y के साथ जो कुछ भी चिपका हुआ है, तो तभी हमें y में डालना है वैल्यूज़ और फिर x का जो भी वैल्यूज़ मिलते हैं वो हमें ले लेना है, ठीक है। जैसे इसमें y को मैंने अलग किया तो x में मैं वैल्यूज़ डाल रहा हूँ, अगर सोचो x अलग होता तो y में मैं वैल्यूज़ डालता और सिमिलरली मैं दूसरे पॉइंट्स लिखते जाता। समझ गए? ओके, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ वो वीडियो अच्छे से आ रहा है कि नहीं। ओके, बहुत अच्छे से आ रहा है। So now y में अभी x अगर -2 है तो ये हो जाएगा -3 I guess, क्योंकि -2 ये हो जाएगा -4, ये 1 तो -3 एस, ये हो गया -3। तो हमें ऐसे करके x और y के कुछ वैल्यूज़ मिल गए। और ये क्या है, ये तो कोऑर्डिनेट्स है। x ये क्या होगा, ये हो गया 0, 1, ये 1, 3, -1, 1 और -2, 3। इसे हमें डाल दे जाना है। जैसे 0, 1 को कहाँ पे डाला है, x पे 0 है और ये 1 है तो इधर डालेंगे, ठीक है। ये क्या है, ये 0, 1, 0, 1। ये क्या होगा, ये होगा 1, 3, तो 1, 3 वो इधर आएगा, 1, 3, -1, 1, तो x से -1 और यहाँ पे है, जस्ट अ मिनट, इधर हमने शायद कुछ तो गलत किया है, -2, अरे देखो सॉरी एक बात देखो, इधर -1 है तो अगर x में -1 लिया तो -2 हो जाएगा, ये 1 है तो -1 होगा ना, तो ये -1 होगा। ओके, एक गलती हो गई थी, सॉरी। तो -1 -1 एंड -1 जहाँ पे मिल रहा है वो यहाँ पर है। सो -1, -1 and finally -2, -3, so -2, -3 इधर आएगा। ये समझ पा रहे हो ना, मैंने इस बार कोऑर्डिनेट्स नहीं लिखे इधर, पर समझ में तो आ रहा है ना अभी। ओके, तो ये है -2, क्या है ये -3, क्लियर। और ये एक लाइन हम बना पाएंगे अभी। ओके, स्केल से अगर हम लाइन बनाएं तो सब एक पॉइंट पर, मतलब एक लाइन पे सब टक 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 पॉइंट्स आ जाने चाहिए। अगर आ गए तो परफेक्ट लाइन बना है आपका। और जैसे मैंने बताया था हर एक लाइन का एक इक्वेशन होता है अपना। इस लाइन का क्या इक्वेशन था, 1x + 0y = 2। इस लाइन का क्या इक्वेशन है, यही इक्वेशन है 2x - y + 1 = 0, क्योंकि उसी के ही तो कोऑर्डिनेट्स हमने बनाए हैं। तो समझ आ गया ना पूरी बात कि कैसे एक लाइन बनाया जाता है एक कोऑर्डिनेट प्लेन पर, क्लियर हो गया। तो ठीक है, फिर यही था एक्चुअली लाइंस कैसे बनाते हैं वो मुझे सिखाना था। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए thank you very much.